नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर BA 2nd year वालों के लिए home science का ये अपना सेकंड पेपर है, ठीक है। जो हम देखने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो भैया जी 2023 में आपके छपने वाले हैं और ये क्वेश्चन 95% क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे। इन क्वेश्चनों को आपको कवर कर लिया, 17 से 18 क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं है। इन क्वेश्चनों को कवर कर लिया तो 95% क्वेश्चन आपका, ठीक है। तो अच्छे प्रकार से इनको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने सेशन की ओर। और जिस किसी को भैया जी एमसीक्यू वगैरह देना है, जिस किसी को एमसीक्यू एग्जाम देना है, तो वो आपको कहाँ मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट मिल जाएगी हमारी साइट पर W W W paper hacker dot in. चाहे आप यूट्यूब पर ही देख लो, साइट प्लेलिस्ट वहाँ पर ढूंढना पड़ जाएगी और साइट पर चले जाओगे तो सिंपली आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो साइट पर जाने के बाद में आपको मिल जाएगी W W W paper hacker dot in पर डालोगे तो वहां आपको हमारी साइट दे रखी है, साइट में बटन पे जाओ सेकेंड ईयर पे, ठीक है। वहां पर आपको सारा प्लेलिस्ट भी है, Notes भी हैं, सब कुछ उपलब्ध है। और मेरा मानना है कि एमसीक्यू वाले Notes डाउनलोड जरूर कर लें, क्योंकि Notes में 4-5 बुकों के हैं, क्योंकि वहां से क्वेश्चन बाहर नहीं जान रहे हैं, ठीक है। हर जो भी एग्जाम आए हैं वहीं से क्वेश्चन देखने को मिले हैं सब कुछ, तो वो आपके लिए वेरी वेरी यूजफुल है। 90 नहीं 100% की बात है, 100% क्वेश्चन वहीं छपते हैं, ठीक है। पिछली बार सारा क्वेश्चन छपा था, इस बार और भी इंक्लूड कर दिए गए हैं, उनको पढ़ लोगे तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा आपका, ठीक है। साथ में प्लेलिस्ट भी देख लेना। अगले बढ़ते हैं, पहला क्वेश्चन देखेंगे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बार का हो जाता है, तो बाल विकास की परिभाषा, क्योंकि बहुत ही मशक्कत के साथ इन क्वेश्चनों को ढूंढना पड़ता है और निकालना पड़ता है क्वेश्चनों को, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो जाते हैं। तो बाल विकास की परिभाषा के बारे में बताना है, बाल विकास के सिद्धांत और बाल विकास की जो अवस्थाएं हैं, बात करेंगे बाल विकास को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, ये वेरी यूजफुल क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी यूजफुल क्वेश्चन है, वेरी और 100% छपने वाला क्वेश्चन। अगले बात करेंगे तो स्त्री के जनन अंग जो होते हैं, स्त्री के जो जनन अंग होते हैं उनके बारे में पढ़ लेना है। ये आपको जब आप सिविल में बैठो चाहे कंपटीशन एग्जाम बैठो, ये क्वेश्चन छपते हैं अभी, और यहाँ से जनन अंग की ग्रंथियां वगैरह पूछ लेता है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात करेंगे गर्भाधान की, गर्भाधान किस प्रकार होता है इसके बारे में आपको अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है। ये वेरी वेरी यूजफुल क्वेश्चन है, क्योंकि अगले अगर कंपटीशन दोगे तो उसमें भी आपको हेल्पफुल होगा, अगर पढ़, अभी पढ़ चुके होगे तो, ठीक है। और इसके लक्षण क्या होते हैं इनके बारे में आपको समझाना है। बात करेंगे गर्भावस्था में होने वाली जो बीमारी, जो टॉक्सीमिया होती है, कौन सी टॉक्सीमिया, गर्भावस्था में एक बीमारी होती है इसे टॉक्सीमिया कहते हैं, इसके बारे में पढ़ना है। गर्भकालीन विकास, जो गर्भकालीन विकास होता है उसकी अवस्थाओं के बारे में आपको समझाना है, ठीक है। वेरी वेरी प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारे क्वेश्चन है ये वाले, जो आपको बहुत ही मशक्कत के साथ छांट कर दिए गए हैं, ठीक है। और यही क्वेश्चन आपके छपने वाले हैं। प्रसव पीड़ा से क्या समझते हो इसके बारे में समझाना है, इसके प्रकार, प्रतिरक्षा क्या होती है, जो एंटी बात करते हैं टीकाकरण, प्रतिरक्षा बात वही हो रही है, ठीक है। एंटीबायोटिक वगैरह सब वही हो जाएगा, प्रतिवर्ती क्रिया वगैरह सब इसी में आते हैं प्रतिरक्षा में ही, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। प्रसव पीड़ा के बारे में ये आपको सबको पता है, जब अंडा जो अंडाशय फटता है, ठीक है, उसके बाद में अंडाशय जो गर्भनाल में आकर रुकता है, गर्भनाल के द्वारा जब टाइमिंग, जब उसकी टाइमिंग आती है फटने की, ठीक है, तो वो क्या होता है, वहाँ की जो परत होती है उसको टूट, टूटने के बाद में प्रसव पीड़ा होती है। इसके बारे में आपको अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है, ठीक है। और ये हमने थ्योरिकल में आपको पढ़ा रखा है और नेक्स्ट मैं जल्द है 2024 वालों को पढ़ाने वाला भी हूँ। तो बात करते हैं विभिन्न अवस्थाओं में शारीरिक विकास, विभिन्न अवस्थाओं में शारीरिक विकास के बारे में बात करते हैं। क्रियात्मक विकास क्या है, क्रियात्मक विकास के बारे में, इसकी सीमाएं, इसकी विशेषताओं, इसके महत्व के बारे में आपको अच्छी प्रकार से पढ़ लेना है, ठीक है। बात करते हैं मानसिक विकास के बारे में, मानसिक विकास क्या है, इसकी विशेषताओं के बारे में, खेल व कार्य में अंतर बताना है, खेल और कार्य इनमें अंतर, इसके महत्व और प्रकार को आपको समझा देना है, ठीक है। अगले बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो देखेंगे तो व्यक्तित्व क्या है, व्यक्तित्व के बारे में, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं उनका क्या करना है, वर्णन करना है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालक क्या होते हैं, प्रतिभाशाली बालक क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं। बात करते हैं समस्यात्मक बालक, जो समस्यात्मक बालक होते हैं वो क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, इनके बारे में आपको अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है। बात करेंगे बाल अपराध के कारण, बाल अपराध के जो कारण होते हैं उनके देखना है, इनके उपचार क्या हैं। बात करेंगे वृद्धि व विकास में अंतर, वृद्धि और विकास में अंतर क्या होता है इसको समझाना है। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की तो देखा है बाल विकास और बाल मनोविज्ञान में अंतर, बाल विकास और बाल मनोविज्ञान में अंतर, क्योंकि आपको दो, दो क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो अंतर से ही संबंधित होंगे और यही क्वेश्चन आपको छपे हुए देखने को भी मिलेंगे, ठीक है। तो इनको अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बालक के लिंग निर्धारण, जो बालक का लिंग निर्धारण होता है X Y by by एक, एक्स वाई एक्स एक्स लिंग निर्धारण जो होता है उसके बारे में आपको समझा देना है, बिल्कुल शुरू इजीली है, जो आपने इंटर और हाई स्कूल में पढ़ रखा है। और आर एस फैक्टर के बारे में आपको समझा देना है, जिसमें प्रथम, प्रथम संतान जो होती है वो जीवित रह जाती है और सेकंड संतान के बाद में जो फर्स्ट संतान के बाद में जो, जो पैदा होते हैं बच्चे, उनकी पैदा होते ही क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो इसके बारे में आपको अच्छे प्रकार से समझ लेना है, ठीक है। बात करते हैं गर्भावस्था में पौष्टिक आहार, गर्भावस्था में पौष्टिक आहार कौन सा होता है इसके बारे में, इसकी देखभाल वगैरह वो आपको समझाना है अच्छे प्रकार से। तो बात करते हैं गर्भपात की अवस्थाएं क्या होती हैं, बात करते हैं स्तनपान के लाभ क्या होते हैं, और बात करेंगे गर्भाधान का क्या अर्थ है, इसके बारे में समझाना है, ठीक है। गर्भाधान है क्या, इसके बारे में, स्तनपान के क्या लाभ होते हैं, और बात करते हैं गर्भपात की क्या अवस्थाएं, गर्भपात की अवस्थाएं क्या होती हैं, इनके बारे में टिप्पणी लिखना है, आपके लिए समझाना है व्याख्या करके, ठीक है। बात करते हैं भाषा विकास, भाषा विकास के बारे में बात करेंगे वाणी और भाषा में अंतर, वाणी और भाषा में अंतर क्या है, सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक, उनके बारे में आपको अच्छे प्रकार से देखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किशोरावस्था की विशेषताएं, जो किशोरावस्था होती है उसकी विशेषता बताना है। नाखून काटने की है, नाखून काटने की समस्या और प्रतिभाशाली बालकों के समायोजन के बारे में आपको एक बार पढ़ लेना है। बात करेंगे बाल न्याय के बारे में, किशोर अवस्था से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में आपको अच्छे प्रकार से एक बार देख लेना है, ठीक है। इन सबको एक्सप्लेन करके पढ़ाने वाले हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन अब जब आप सिविल एग्जाम दोगे, ठीक है, सिविल एग्जाम में मेंस में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जब ये सब्जेक्ट आप चुनोगे तब, ठीक है। तो सिविल एग्जाम जब मेंस दोगे तो मेंस में लिखने के लिए आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको अच्छी प्रकार से इन पर जब आप ये कोर्स कर ही रहे हो, ठीक है, बीए कर रहे हो और home science से कर रहे हो, तो home science ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको जो भी आपका शारीरिक, जो भी शारीरिक संतुलन वगैरह होता है, शारीरिक जो प्रॉब्लमें होती हैं वो आपको यहाँ पर पढ़ने को देखने को मिल जाती हैं। क्योंकि जब आप किसी भी सिविल एग्जाम में बैठोगे home science सब्जेक्ट में, तो आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल बेसिकली और बिल्कुल शॉर्ट Notes में लिखना होते हैं। तो आप अभी से इनको अच्छी प्रकार से पढ़ें, जो कि आप यूपीएससी वगैरह किसी में आप एग्जाम दो तो अच्छी प्रकार से अपना Notes बना सको, ठीक है। तो वीडियो को यहीं रहने देंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। जिस किसी को एक प्रकार से, अ, थ्योरिकल पढ़ना है वो आप प्लेलिस्ट में जाओ, अच्छे प्रकार से पढ़ सकते हो, या अपने किसी भी बुक्स पर Notes लगाकर, मतलब ठीक लगाकर अपने पढ़ सकते हो इन क्वेश्चनों के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन 2023 में छपने वाले हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। जय हिंद, जय भारत।